हेलो बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग determination of Young modulus of the material of wire पर डिस्कस करेंगे। इस टॉपिक में हम लोग ये देखेंगे कि किसी वायर का हम लोग यंग मॉडुलस कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोगों ने यहाँ पे दो वायर लिए हुए जिसको हम लोग ए और बी से डिनोट कर रहे हैं। तो दोनों जो वायर है तो दोनों वायर सेम मटेरियल के होने चाहिए, दोनों की लेंथ सेम होनी चाहिए और दोनों का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी सेम होना चाहिए, जो मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है यहाँ पे। तो इसके लिए हम लोग एक एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट करेंगे और उस एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग दोनों जो वायर है इनके देखिए जो टॉप पॉइंट है, दोनों टॉप पॉइंट कैसे फिक्स है, रिजिड है, और इनका जो बॉटम पॉइंट है वहाँ पे हमने एक दो पेन लगा के रखे हुए। और जो वायर ए है तो वायर ए को हम लोग रेफरेंस वायर कहेंगे। और देखिए रेफरेंस वायर में देखिए एक स्केल लगा हुआ है, मेन स्केल और वर्नियर स्केल लगा हुआ है। और जो वायर बी है तो वायर बी को हम लोग एक्सपेरिमेंटल वायर कहेंगे। और जो एक्सपेरिमेंटल वायर है इस वायर में देखिए एक पॉइंटर पी लगा हुआ है। तो इस पॉइंटर पी का फंक्शन ये है कि हम लोग पॉइंटर पी के थ्रू ही जो स्केल है इस स्केल की हम लोग रीडिंग नोट कर सकते हैं हम लोग। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, वन वन के जी के दो मास लेंगे और दोनों मास को हम लोग वायर ए और वायर बी का जो पेन है, पेन पे दोनों, इन दोनों पेन के पे हम लोग वन वन के जी का मास रख देंगे। तो देखिए वन के जी का मास हम लोग इसलिए रखते हैं ताकि जो वायर है हमारी दोनों ए और बी जो वायर है वो बिल्कुल स्ट्रेट हो जाए वायर। अब देखिए जो रेफरेंस वायर है तो रेफरेंस वायर पे हमने जो मास वन के जी रखा हुआ है इसको हम लोग डेड लोड कहते हैं। तो डेड लोड इसलिए कहते हैं कि जब तक ये हमारा एक्सपेरिमेंट कंप्लीट नहीं होगा तब तक ये जो मास है इसकी वैल्यू कांस्टेंट होगी, इसको हम लोग वेरी नहीं करेंगे, इस मास को हम चेंज नहीं करेंगे। तो इसलिए जो रेफरेंस वायर का जो मास है इसको हम कहते हैं डेड लोड कहते हैं। अब इसके बाद हम ये देखेंगे कि हमारा जो एक्सपेरिमेंटल वायर है तो उसकी लेंथ हम लोग मेजर करेंगे। अब सपोज कीजिए इसकी जो लेंथ है, इसकी लेंथ को हम लोग कैपिटल एल से डिनोट कर रहे हैं। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे लेंथ, लेंथ कितनी है, लेंथ कैपिटल एल हमने यहाँ से मेजर कर ली। अब देखिए जो पॉइंटर पी है, अब हम क्या करेंगे, जो पॉइंटर पी की रीडिंग नोट करेंगे। हम ये देखेंगे इस वक्त पॉइंटर पी जो मेन स्केल और वर्नियर स्केल इसके किस डिवीजन पे है, ताकि हम उसकी रीडिंग को नोट कर सकें। और इसकी रीडिंग को हम लोग ए से डिनोट कर रहे हैं, तो इसको हम लोग इनिशियल रीडिंग कह सकते हैं, इनिशियल रीडिंग, और इसको हम लोग ए से डिनोट कर रहे हैं। तो देखिए हमें दो रीडिंग नोट कर ली हम लोगों ने, इसकी लेंथ मेजर कर ली, किसकी एक्सपेरिमेंटल वायर की लेंथ मेजर कर ली, और इसकी जो पॉइंटर की जो रीडिंग थी उस रीडिंग को हमने नोट कर लिया यहाँ पे। अब हम क्या करेंगे, टू के जी का मास लेंगे और टू के जी के मास को हम लोग कहाँ रखेंगे, जो एक्सपेरिमेंटल वायर है तो इसके पेन पे हम लोग टू के जी का मास रखेंगे। तो हमने मास कितना लिया, टू के जी। अब जैसे ही हम लोग इस एक्सपेरिमेंटल वायर पे के पेन पे जब टू के जी का मास रखेंगे तो इसके जो वायर है इस वायर में क्या हो जाएगा, थोड़ा एक्सटेंशन हो जाएगा, इसकी लेंथ क्या हो जाएगी, लेंथ इंक्रीज होगी। और जैसी लेंथ इंक्रीज होगी तो जो पॉइंटर पी हमारा वो शिफ्ट हो जाएगा। और जैसे ही पॉइंटर शिफ्ट हो गया तो उस समय हमारी जो रीडिंग होगी रीडिंग चेंज हो जाएगी। अब वो रीडिंग हम नोट करेंगे। अब रीडिंग हम कौन सी नोट कर रहे हैं, हम वो रीडिंग नोट कर रहे हैं जब हमने टू के जी का मास रखा हमने। तो इस रीडिंग को हम लोग फाइनल रीडिंग कह सकते हैं। तो इसको हमने नाम दे दिया फाइनल रीडिंग।
और इसको हम लोग डिनोट कर रहे हैं बी से डिनोट कर रहे हैं यहाँ पे। हम क्या करेंगे, फाइनल रीडिंग और जो इनिशियल रीडिंग है इसका डिफरेंस निकालेंगे। तो इसका डिफरेंस क्या आ जाएगा, बी माइनस ए आ जाएगा और इसको हम डिनोट करेंगे डेल्टा एल से डिनोट करेंगे। अब ये डेल्टा एल क्या है, तो डेल्टा एल वो लेंथ है जिसको हम लोग एक्सटेंशन ऑफ लेंथ कहेंगे। जब हम टू के जी का, जब टू के जी का मास जब हम रखेंगे तो हमारा जो एक्सपेरिमेंटल वायर है तो उस पर लेंथ कितनी इंक्रीज हो रही है, किसका कितना एक्सटेंशन हो रहा है, चेंज इन लेंथ कितनी हो रही है, तो वो हमने यहाँ से फाइंड आउट कर लिया और उसको हम लोग डेल्टा एल से हम डिनोट करेंगे। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन निकालना है, क्योंकि दोनों वायर है, दोनों वायर के एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन तो दोनों का सेम है और हमें पता है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का फॉर्मूला क्या है, पाई आर स्क्वायर। और आर क्या है यहाँ पे, ये आर रेडियस है, तो हम लोग स्क्रू गॉज के थ्रू हम लोग इन वायर का हम रेडियस फाइंड आउट कर सकते हैं, तो हमारे पास एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी आ गया। तो देखिए अब हमने क्या किया, हमारे पास कुछ प्राइमरी इंफॉर्मेशन आ गई। अब इसके बेस पर हम लोग क्या करेंगे, जो एक्सपेरिमेंटल वायर है इसका हम लोग को यंग मॉडुलस फाइंड आउट करेंगे हम लोग। तो हमें पता है यंग मॉडुलस का फॉर्मूला क्या है, y is equal to normal stress by longitudinal strain. और हमें पता है नॉर्मल स्ट्रेस क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया, और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन क्या होता है, change in length by original length. देखिए नॉर्मल स्ट्रेस और longitudinal stress, coefficient of elasticity, इस टॉपिक के बारे में हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं और यदि आपको इसके बारे में और पढ़ना है तो आप आई बटन पर क्लिक करके आप लोग पढ़ सकते हैं। तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, y is equal to F by A by delta L by L. तो ये फॉर्मूला आ गया हमारे पास में। अब इसी फॉर्मूले को हम ऐसा लिख सकते हैं, y is equal to force, force की जगह लिख सकते हैं हम लोग एम जी, तो हमने एम जी लिख दिया। और ए क्या है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, तो ये नोट कर लिया हम लोगों ने पाई आर स्क्वायर, और ये नोट कर लिया एल बाई डेल्टा एल। अब देखिए हमने यहाँ से जितना भी डाटा कलेक्ट किया था तो उन सब डाटा की वैल्यू में सब्स्टिट्यूट करेंगे और जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास इस वायर का यंग मॉडुलस आ जाएगा। और जो यंग मॉडुलस आएगा और हमें पता है उसकी यूनिट क्या होती है यंग मॉडुलस की, वो होती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होती है। तो इस फॉर्मूले के थ्रू भी हम लोग इसकी यूनिट को फाइंड आउट कर सकते हैं। अब देखिए जो मीटर है हमारे पास में, सॉरी जो मास है, हमें पता है मास की ऐसा यूनिट क्या होगी, केजी होगी, और जी, जी की ऐसा यूनिट क्या होगी, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो हमने लिख दिया मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और आर क्या है, रेडियस है, तो रेडियस में हम लोग मीटर के फॉर्म में लिखेंगे तो उसकी वैल्यू भी आ जाएगी हमारे पास में यहाँ पे मीटर स्क्वायर आ जाएगी। और एल, अब सपोज कीजिए जो एल है यहाँ पे, इस एल को भी हम लोग मीटर के फॉर्म में नोट कर रहे हैं, तो एल भी मीटर के फॉर्म में आ गया और जो चेंज इन लेंथ है वो भी मीटर के फॉर्म में आ गई। देखिए मीटर मीटर दोनों कैंसिल हो गए। अब केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो ये होता है न्यूटन्स होता है बाई मीटर स्क्वायर।
तो हमारे पास आ गई यूनिट आ गई किसकी, यंग मॉडुलस की, वो आ गई न्यूटन पर मीटर स्क्वायर आ गई। तो ये यूनिट हम लोगों ने फाइंड आउट कर ली। अब देखिए हमने अभी जो डिस्कस किया है वो हम लोगों ने एक थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन डिस्कस किया हुआ है। यदि इसी सेम यदि हमें लैब में उसको एक्सपेरिमेंट करेंगे तो वहाँ पे हम लोग एक एपरेटस यूज़ करते हैं और उस एपरेटस को हम लोग कहते हैं Shear's Apparatus. उसको हम लोग Shear's Apparatus कहते हैं। बेसिकली देखो इसमें बेसिक कंसेप्ट तो सेम ही है, बस जो एपरेटस है इसमें स्लाइटली थोड़ा सा चेंज है यहाँ पे। अब हम कुछ मटेरियल डिस्कस करेंगे और ये देखेंगे यदि उस मटेरियल का हमने वायर लिया तो उनकी यंग मॉडुलस की स्टैंडर्ड वैल्यू कितनी होती है। मटेरियल्स और उनकी value Young ten S to power nine newton per metre square. तो हमने यहाँ पे लिया हुआ है स्टील, आयरन,
इतना तो पानी पिया
कॉपर।
तो आपको पानी नहीं।
तो देखिए जो स्टील होता है, यदि सपोज कीजिए अगर हमने स्टील का वायर लिया हम लोगों ने और उसका यदि हम यंग मॉडुलस फाइंड आउट करेंगे तो उसकी स्टैंडर्ड वैल्यू आएगी two hundred ten to power nine newton per metre square, और आयरन की आएगी one hundred ninety ten to power nine newton per metre square, और कॉपर की आएगी one hundred twenty ten to power nine newton per metre square आएगी यहाँ पे। और जो न्यूटन यंग मॉडुलस है तो यंग मॉडुलस किस पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है nature of material of part body,
क्या खेला मैंने? क्या खेला मैंने?
but independent of dimension of body. देखिए यहाँ पे मैंने एक सेंटेंस लिखा हुआ है, Young modulus depend on the nature of material of body but independent of dimension. इसका मतलब ये हो कि सपोज कीजिए हमने दो बॉडी ली है, एक वायर लिया हुआ और एक स्केल लिया हुआ है, और दोनों जो बॉडी सेम मटेरियल की, हमने मान लिया स्टील की यहाँ पे, दोनों सेम, दोनों बॉडी सेम मटेरियल की है, लेकिन देखिए डायमेंशन डिफरेंस है, तो दोनों बॉडी का जो यंग मॉडुलस होगा ना उसकी वैल्यू सेम ही होगी। हमें पता है स्टील की वैल्यू कितनी होती है, स्टील की वैल्यू होती है two hundred ten to power nine newton per metre square. तो दोनों के यंग मॉडुलस की वैल्यू तो सेम होगी, लेकिन डायमेंशन हम देख रहे हैं डायमेंशन डिफरेंस है, तो भले ही उनका एरिया डिफरेंस हो, वॉल्यूम डिफरेंस हो, लेंथ डिफरेंस हो, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। यदि मैटर हमारा जो मटेरियल है, यदि मटेरियल सेम मटेरियल अगर हमारा सेम होगा दोनों बॉडी का, तो उनका यंग मॉडुलस भी सेम होगा यहाँ पे। तो देखिए आज के वीडियो में हम लोग इतना डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी चैप्टर के जो नेक्स्ट टॉपिक है उसको उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू।